हेलो एबरीबर आज मैं आप लोगों के सामने रेजिन फोटो फ्रेम का फुल टूटोरियल लेकर के आई हूँ तो सबसे पहले साब धानिया पहला जहां भी हम रेजिन आर्ट करें वहां ओपेन विंडो होना चाहिए जादा हम बराबर नहीं पहन पाते क्योंकि स्वेटिंग होती है तो बीच बीच में आप उतार दें लेकिन आपको पेहनना है उसके बाद जहां भी आप रेजिन आर्ट कर रहे हैं तो बेश जो है उसको कवर कर दें या प्लास्टिक है पेपर किसी चीज़ से उसके बाद कोई छोटा आर्ट पीस आप बना रहे हैं तो एक ट्रे या कोई हार्ट बेस होना चाहिए जो कि एक्वल हो उपर नीचे ना हो और उन दोनों के बीच में भी एक प्लास्टिक डाल दें ताक कि रेजिन अगर गिरे भी तो वो ट्रे जैसे मैंने डाला है तो ट्रे कम होगा तो इस तरह से आपका आर्ट पीस जो है वो टेरा बनेगा हम देख रहे हैं कि लिक्विट जो है अभी तक बीच में नहीं है थोड़ा से तिर्शा तो है अभी भी तो इसके लिए हम क्या करेंगे जो ट्रे मैंने रखा है उसके नीचे कोई ठोस चीज डाल देंगे जिससे कि यह इक्वल हो जाए तो मेरे पास एक प्लास्टिक का यूहीं मोल्डिंग क्ले का जो बेस कटर वगेरा कुछ होता है वो था तो वो मैंने इसके नीचे डाल दिया है ताकि यह लेवल में आ जाए और इसके बाद यह लेवल में आ गया था टेवल ठीक करने के आपके टेप में चिपक जाएंगे और मोल्ड आपका साफ हो जागा यह सबसे इजी वे हैं मोल्ड को साफ करने का अधर वाइस आप गर्म पानी करें और इसमें कप्रा मतल से निचोड़े उसके बाद पोशे उससे तो बहुत बेस्ट यह है क्योंकि ट्रांस्परेंट पीस बनाएंगे तो डश दिखेगा तो पीस आपका अच्छा नहीं लगेगा उसके बाद मैंने क्या किया अब यह फोटो निकल वाली थी मैंने तो इस फोटो को हम सबसे पहले मेजर कर लेंगे जो मोल्ड है हमारा उसके बराबर में यह आता है या नहीं मतलब उसमें सेट होता अब जो सरकल हमने बनाया है उससे हाफ इंच अंदर करके हम कट करेंगे वरना यह फोटो जो है हमारे मोल्ड से बड़ा हो जाएगा तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस पे चलेंगे जो है रेजिन मिक्स करना अभी मैंने लिया है टू इस टू वन रेजिन इसका मतलब हुआ कि दो पार्ट हमें लेना है रेजिन का और एक पार्ट लेना है हार्डनर का जैसे कि दो चमच अगर हम रेजिन ले रहे हैं तो एक चमच उसमें हार्डनर मिक्स करेंगे तो सबसे पहले मैंने इसके लिए गलवस पहन लिया है और हाँ कप्रे जो है आप पुराने यूज करें क्योंकि कप्रों पर रेजिन लग गया ना तो कप्रे आपके खड़ाब हो जाएंगे उसका कोई लाज नहीं है वो ठीक नहीं होगे मेरे कप्रे खड़ाब अलड़ी हो चुके हैं मेरे इस्पिरियंस है तो मैं आपको बता रही हूं तो अब हमें क्या करना है सबसे पहले जब तो कितना हमें रेजिन चाहिए होगा कितना हमें हार्डनर चाहिए होगा बस यहीं एक सिंपल और इजिए तरीका है तो यहां मैं डायरेक्ट ही रेजिन डाल रही हूं क्योंकि मुझे आइडिया है अल्रेडी मैं हमेशा सबसे पहले हार्डनर ही डालती हूं तो 75 ग्राम मै मैंने रेजिन डाला है ग्लास काफी ऊपर तक फेल हो गया था मुझे तो डर लगा कि मुझे सायद किसी और बरतन में डालना पड़ेगा तो इस तरह काम अगर आपको करना होना तो थोड़ा बड़ा ही टब लें जैसे कि आप खाना वगरा मंगाते होंगे तो कंटेनर होता हो को धीरे-धीरे मिक्स करना है हलकी हातों से अगर तेज-देज मिक्स करेंगे तो बबल साजाएंगे और वह बबल फिर हमारे आर्ट पीस पर आ जाएंगे तो वह मुश्किल हो जाएगे हमारे लिए इसलिए स्लोली एकदम करना है और किनारों से निकालते हुए हमें करना है मतलब किनारों से भी रेजिन निकालना है कको बार ही बार किनारों में रेजिन जो है रहा जाता है चपका हुआ तो वह उससे भी महारा आर्ठप deist ठीक नहीं बनती है जैसे ही रेजिन के साथ हम testify को मिक्स करते हैं पतलक्त और Gör beige को ठार्ट तो तो यह लिएसे थिक हो जाता है और पतला होता है सुझ पतले के हां okay मारा कुक्न और से खिर हम दिखने लगे तो शब्सक्त एमोरी के सब्सक्राइब दो पांद package कि इसे हम दो चार मिनटी के उट सब्सक्राइब effectively ताकि बवस जो भी आये होंगे इसमें वो अपने आपी खतम हो जाएंगे ज्यादा देर नहीं छोड़ना है क्योंकि 15-20 मिनट के बाद ये ठीक होना स्टार्ट हो जाएगा फिर आपको इससे काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा और ठीक होने के बाद भी हम अलग तरह क एक आर्ट पिस बनाते हैं वो मैं आगे आपको बताऊंगी लेकिन अभी हमें नहीं चाहिए अभी हमें क्योंकि फोटो फ्रेम में यूज करना है तो हमें चाहिए कि इसमें थिकने सभी ना आए अब दुबारा से लेंगे हम अपनी ट्रे और बेस पर रेजिन को हलका सा डा अब फोटो के ऊपर हम रेजिन डालेंगे तब तक जब तक कि मोल्ड पूरा फिल हो जाए अच्छी से इसके बाद हम क्या करेंगे इसके बाद हमें करना है डेकुरेट तो आप इसमें अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते हैं रेजिन के अच्छी बात होती है यहां मैंने लि परपल कलर में हैं वह सब खड़ी अब इनको हम सेक्वेंस बाइज लगा देंगे और इसके उपर से हलका हलका रेजिन डाल देंगे और दबा दबा करके से ऐसे करेंगे कि रेजिन में अच्छी से इसके उपर नीचे हर तरफ रेजिन लग जाए अब मैं यूज कर रही हू आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप वहां से पर्चेज कर सकते हैं और मेरे पास यह पर्ल कुछ बहुत पहले से रखे वे थे वही मैं यहां पर यूज कर रही हूं और फिर इनके उपर भी हलका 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 रेजिन डाल दे रही हूं अब इसके उपर हम में क्या करेंगे जो भी थोड़े बहुत बवल्स रहे गए हों उसे हटाने के लिए हम एल्कोहल स्प्रे का यूज करेंगे अब हम इसे किसी सुरक्षित जगह पर रख देंगे जहां बच्चों का हाथ ना पहुंचे और आर्ट पी समारा खराम नहों और किसी कार्टून य उसी टाइम लगा था जब इसे हमने पोर किया था अब फाइनली हमारा ये आर्ट पीस बन करके रेड़ी है फोटो फ्रेम कैसा लगा आप सबको जरूर बताईएगा और अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करके जाईएगा थैंक यू सो मच पर वा